हाँ दोस्तों, मैं हूं Rajwant Singh Mohali, real estate mentor, real estate books का author and motivational speaker. आज का topic entertainment is the biggest misleading industry. जबकि कहा यह जाता है कि entertainment is the biggest industry, ये ठीक है, बिगेस्ट इंडस्ट्री हो सकती है, लेकिन मेरी नज़रों में ये misleading, biggest misleading industry है, क्योंकि जो आदमी 24 घंटे एंटरटेनमेंट की बात करता है तो इसका मतलब वो अपने डेवलपमेंट की कब बात करेगा। जो लोग एंटरटेनमेंट करके लोगों का करोड़ों अरबों रुपए कमा रहे हैं, लेकिन जो लोग उनको फॉलो करें, उनको देख रहे हैं, तीन तीन चार चार घंटे, पाँच पाँच घंटे उनकी एंटरटेनमेंट की वीडियो देख रहे हैं, तो वो अपना टाइम ख़राब कर रहे हैं और कुछ नहीं कर रहे। टाइम ख़राब करने से पहले एंटरटेनमेंट की ज़रूरत हमें कब है? एंटरटेनमेंट की ज़रूरत तब है जब हम कोई काम करके दिमागी तौर पर थक जाते हैं या शारीरिक तौर पर थक जाते हैं, तो हमें फिर म्यूज़िक की ज़रूरत है, कॉमेडी की ज़रूरत है, किसी और चीज़ की ज़रूरत है। हमारा नौजवान तो 24 घंटे वीडियो देख रहा है, कॉमेडी की वीडियो, सिंगर्स की वीडियो, ऐसे मतलब पागल बेहुदा कलाकार जिनके करोड़ों में मतलब फॉलोअर हैं और कोई समाज को मैसेज नहीं, बिल्कुल गंदे गाने, लेक मतलब मैं समझता हूँ हथियार वाले गाने और गंदे चीज़ें लोगों को परोस रहे हैं बच्चों को। बच्चों को नहीं पता, 18 साल के, 16 साल के बच्चे को नहीं पता, उनके पीछे लगे हुए हैं। बहुत बहुत सिंगर ऐसे हैं और अपने करोड़ों रुपए कमा रहे हैं, बिल्कुल भूखे नंगे थे और आज करोड़ों में खेल रहे हैं। क्यों? वो हमें, हमें लोगों को, हमारे लोगों को मिसलीड कर रहे हैं। यदि हम लोग मिसलीड ना हो तो हम पहले हम अपना रोजगार ढूंढें, अपने आप की डेवलपमेंट करें। जब हम थक जाएंगे तब हमें म्यूज़िक की ज़रूरत है। हमारे लोगों को ये नहीं पता कि म्यूज़िक और नॉइज़ में क्या फ़र्क है। आप शादियों में जाके देख लो, इतनी ज़बरदस्त, इतनी ज़ोर से डीजे लगा होता है कि आपको सुनाई ही कुछ नहीं देता। हम शादियों में जाते हैं, इकट्ठे होते हैं, बड़ी देर के बाद दोस्तों ने इकट्ठा होना होता है, रिश्तेदारों ने इकट्ठे होना है, लेकिन वो आदमी जो वहाँ पर बैठा है, उसके डीजे बुक किया हुआ आपने, तो वो आदमी इतनी फुल वॉल्यूम में बात करता है तो आपका दिमाग तक ख़राब हो जाता है। परसों चौथ मैं के जी एफ फिल्म देखने गया, के जी एफ फिल्म में इतना हैवी म्यूज़िक, पाँच सौ बयालीस रुपये की टिकट मेरी, और बिजनेस क्लास में इतना म्यूज़िक, जारिंग म्यूज़िक, मतलब मेरा दिमाग ख़राब कर दिया उसने। मेरे को फिल्म कुछ समझ नहीं आई और फिल्म है भी नहीं कोई देखने वाली, कोई उसमें ढंग की बात नहीं करी। लोग उसको कह रहे हैं कि बहुत अच्छी फिल्म है, बहुत अच्छी है, करोड़ों रुपए कमाएगी, 100 करोड़, 1000 करोड़ कमाएगी, कोई बात नहीं, क्योंकि हम वहाँ पर ऐसे लोग बैठे हैं जो मत्था मारते ही नहीं हैं, जो देखते नहीं हैं कि सामने हमें क्या परोसा जा रहा है, हम लेते जा रहे हैं।
ऐसे सिंगर जिनको मैं कहता हूँ कोई बंदा घर में एंट्री नहीं दे, उनके करोड़ों फॉलोअर्स कैसे हो सकते हैं? छोटू दादा एक चैनल है यूट्यूब के ऊपर, आप देखो उसको करोड़ों में नहीं अरबों के फॉलोअर्स हैं, उसके अरबों में व्यूज़ हैं। हम 24 घंटे यार जब देखते हैं बस वीडियो शुरू हुई नहीं तो पूरे का पूरा देखते, एक बार नहीं तसल्ली हुई, दो बार, तीन बार, चार बार। मैं उनके खिलाफ भी नहीं हूँ, ये भी बात है, उनके खिलाफ भी नहीं हूँ, लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ कि जब आपको एंटरटेनमेंट की ज़रूरत है तब ही एंटरटेनमेंट कीजिए। ये नहीं कि सुबह सात बजे उठ के आपने एंटरटेनमेंट शुरू कर दी और रात को ग्यारह बजे तक एंटरटेनमेंट ही हो रही है। वो एंटरटेनमेंट की हमें तब ज़रूरत है जब हम थक जाते हैं, दिमागी तौर पर, शरीर के तौर पर बोर हो जाते हैं, हमारी ज़िंदगी में कुछ और हमें मतलब चाहिए होता है, वो वहाँ पर हमें थोड़ा सा भटके हुए हैं, तो वो म्यूज़िक आपको काम दे सकता है, म्यूज़िक आपको थोड़ी सी सूदनिंग कर सकता है, थोड़ा सा रिलीफ दे सकता है, कॉमेडी थोड़ी रिलीफ दे सकती है। ये नहीं दे सकती कि चौबीस घंटे आप कॉमेडी देखते रहो, चौबीस घंटे आप सिंग मतलब गाने ही सुनते रहो। विद्या बालन ने कहा था एंटरटेनमेंट एंटरटेनमेंट एंटरटेनमेंट, क्या बकवास है यार। एंटरटेनमेंट एंटरटेनमेंट की जरूरत तो तब है जब हमारे पेट में कुछ होगा, जब अपने पेट में कुछ नहीं तो एंटरटेनमेंट क्या करेगी। तो ये टोटल जो इंडस्ट्री है मिसलीडिंग इंडस्ट्री है, ये हमारे यूथ को मिसलीड कर रही है, इससे बचने की ज़रूरत है। और ये भी नहीं पता 16 साल के बच्चे को, 15 साल के बच्चे को पता ही नहीं ये क्या चीज़ उसके सामने परोस रही है कि उसका दिमाग डेवलप होने की बजाय उसका दिमाग ख़राब होना शुरू हो जाता है। सो दोस्तों इससे बचने की ज़रूरत है। सो आपने अपने आप को इतना तैयार करना है, अपने बच्चों को ऐसा तैयार करना है कि वो जो एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री बिगेस्ट इंडस्ट्री बोलते हैं, ये इंडस्ट्री जो बिगेस्ट लीडिंग इंडस्ट्री उनके सामने साबित कर देनी है। मेरे को खुशी होती यदि एजुकेशन इंडस्ट्री सबसे बड़ी इंडस्ट्री होती, यदि कोई आपको रोजगार के तरफ लेके जाता वो इंडस्ट्री सबसे बड़ी इंडस्ट्री होती। एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री कैसे बड़ी हो सकती है? ये सबसे ज़्यादा मिसलीडिंग इंडस्ट्री है। आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छी लगे लाइक करना, शेयर करना, इसको यदि इसके ऊपर चर्चा कर सकते हो चर्चा भी करना। आपका सवाल कमेंट बॉक्स में, नए टॉपिक और वीडियो वो भी कमेंट बॉक्स में। चैनल सब्सक्राइब करके घंटी वाला बटन जरूर दबा दो ताकि इस तरीके की वीडियो आपसे मिस ना हो। Entertainment is not the biggest industry, it is the biggest misleading industry. Thank you very much. आपका दोस्त, आपका होस्ट Rajwant Singh Mohali.